और अब एक बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। कूटनीति के लिहाज से भारत की एक बड़ी जीत है। Qatar से बड़ी खबर है, Qatar ने भारत के आठ पूर्व नौसैनिकों को रिहा कर दिया है। भारत ने रिहाई के फैसले का स्वागत भी किया है और Qatar से आठ में से सात पूर्व नौसैनिक भारत लौट आए हैं। और वहीं लौटे भारतीयों ने कहा कि पीएम मोदी के बिना ये मुमकिन नहीं था। तस्वीरें आप देख सकते हैं, जब वो एयरपोर्ट पर पहुंचे तो भारत माता की जय के नारे भी लगाए। साथ ही उन्होंने कहा कि हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोशिशों के चलते भारत लौटे हैं। आठ में से सात पूर्व नौसैनिक लौट आए हैं। इन पर जासूसी का आरोप लगा था, दो हज़ार बाईस में गिरफ्तार किया गया था। आपको पता है कि Qatar में आ, मौत की सजा इन पूर्व सैनिक अधिकारियों को सुनाई गई थी। भारत के हस्तक्षेप के बाद, बातचीत के बाद, क्योंकि लगातार विदेश मंत्रालय वहां पर बातचीत कर रहा था, तो सजा को कम करते हुए उम्र कैद में तब्दील कर दिया गया था। और अब ये बड़ी कूटनीतिक जीत भारत की कि Qatar ने इन सभी को रिहा कर दिया है।
वापस India पहुंच गए हम सेफ एंड साउंड और definitely honourable Prime Minister Shri Modi को धन्यवाद करना चाहेंगे कि उनके पर्सनल इंटरवेंशन से ये पॉसिबल हुआ और गवर्नमेंट ऑफ Qatar के his excellency the अमीर को कि उन्होंने ये होने दिया। एंड uh, बस यही बोलना चाहेंगे। Thank you very much.
Without without the intervention of Prime Minister Modi, it won't be. आज हम आपके सामने खड़े नहीं हो रहे होते अगर इंटरवेंशन नहीं होता at that level, highest level, and specially Government of India, उनके अथक प्रयास से कि वो कंसिस्टेंटली लगे रहे and we are there in front of you.
तो ये पूर्व नौसैनिक बड़ी मुश्किल में थे, जहां पर उनकी जान भी जा सकती थी, लेकिन पीएम की कोशिशों के बाद भारत लौट आए हैं, जिसकी खुशी चेहरे पर साफ तौर पर दिखाई दी। एक और बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। इस पर लगातार बने हुए हैं। कूटनीति के लिहाज से भारत की बड़ी जीत है। भारत के आठ पूर्व नौसैनिकों को Qatar ने रिहा कर दिया है। भारत ने रिहाई के फैसले का स्वागत भी किया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Qatar से आठ में से सात पूर्व नौसैनिक भारत लौट आए हैं और उन्होंने अपनी खुशी का इजहार भी किया। जैसे ही वो भारत एयरपोर्ट पहुंचे, उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शुक्रिया अदा किया, भारत माता की जय के नारे लगाए। दो हज़ार बाईस में, अगस्त दो हज़ार बाईस में इन भारतीय पूर्व नौसैनिकों को गिरफ्तार कर लिया गया था और कड़ी सजा, आ, मौत की सजा सुनाई गई थी। लेकिन भारत के हस्तक्षेप के बाद, विदेश मंत्रालय से बातचीत के बाद Qatar ने राहत देते हुए उम्र कैद में सजा को तब्दील कर दिया था। लेकिन बात वहीं नहीं रुकी, लगातार भारत Qatar सरकार के संपर्क में था और उसके बाद नतीजा आपके सामने है कि ये पूर्व सैनिक रिहा होकर अपने वतन लौट आए हैं, भारत लौट आए हैं। आठ में से सात पूर्व नौसैनिक जो हैं भारत लौट आए हैं। तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। जब वो एयरपोर्ट पर पहुंचे तो उनके चेहरे पर आप देख सकते हैं एक रिलीफ और एक खुशी साफ तौर पर झलक रही थी।
वापस India पहुंच गए हम सेफ एंड साउंड और definitely honourable prime minister Shri Modi को धन्यवाद करना चाहेंगे कि उनके पर्सनल इंटरवेंशन से ये पॉसिबल हुआ और गवर्नमेंट ऑफ Qatar के his excellency the अमीर को कि उन्होंने ये होने दिया। एंड uh, बस यही बोलना चाहेंगे। Thank you very much.
Without without the intervention of Prime Minister Modi, it won't be. आज हम आपके सामने खड़े नहीं हो रहे होते अगर इंटरवेंशन नहीं होता at that level, highest level. And specially government of India, उनके अथक प्रयास से कि वो कंसिस्टेंटली लगे।